नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है सोना बी एल डब्ल्यू। तो सोना बी एल डब्ल्यू जो SONA COMS नाम से जाना जाता है, तो बहुत दिनों के बाद इस कंपनी के ऊपर मैं अपडेट आपके सामने लेके आया हूँ, क्योंकि मुझे बहुत सारे दोस्तों का कमेंट्स भी था। तो चलो अभी देख लेते हैं इस कंपनी का परफॉर्मेंस और फिलहाल के सिचुएशन क्या है। सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर चला जाऊंगा। देखिए बहुत दिनों के बाद यहाँ पे एक रेंज बना था, कुछ ट्रेड बना था। वो ट्रेड कुछ इस तरीके से है, शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना, इसको कहा जाता है शोल्डर। उसके बाद एक हेड बना, उसके बाद एक शोल्डर पैटर्न क्रिएट हुआ। और फाइनली देखिए मैं इंतजार कर रहा था यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन कब होंगे। तो फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ। कंफर्मेशन होने के बाद थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद ही कंपनी के ऊपर क्या हुआ, एक क्रैश हो गया। तो कभी-कभी इस तरीके से सिचुएशन बनता रहता है, क्योंकि मार्केट के ऊपर डिपेंड करके सब कुछ होता है। क्योंकि कुछ दिनों से निफ्टी सेंसेक्स में लगातार एक प्रेशराइज देखने को मिले। तो जो लोग सोच रहे हैं कि निफ्टी सेंसेक्स गिर रहा है तो मार्केट फिर से खत्म होने वाला है, फिर से कोविड के जैसा बिग क्रैश होगा, ऐसे बिल्कुल नहीं। तो आ, मार्केट में गिरावट इसलिए हो रहा है क्योंकि कोई भी नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, सिर्फ एक, एक कारण के वजह से, अ, मार्केट गिरा है, वो है प्रॉफिट बुकिंग। तो प्रॉफिट बुकिंग अच्छा खासा हो रहा है, उस बेसिस में मार्केट गिरावट हो रहा है। तो SONA COMS के ऊपर मैं बात करूँ तो जो लोग सोच रहे हैं कि यहाँ पे भी करेक्शन हो रहा है, गिरावट हो रहा है तो और भी नीचे जाएगा, देखिए नीचे जा भी सकते, कुछ भी हो सकता है। मगर एक चीज़ों को ध्यान देना, यहाँ पे जो 200 डेज ई एम ए है, ये कंपनी के लिए एक स्ट्रॉन्गली क्या है, एक सपोर्ट रेंज है। जब जब इस रेंज के आसपास आए तब भी उसको रिवर्सल किया। तो यहाँ पे भी मुझे लग रहा है फिर से एक बार आने का कोशिश करेंगे, उसके बाद रिवर्सल होगा। तो सिचुएशन इस तरीके से बना है। अभी ये देखना है कि ट्रेड तो बन चुके हैं, ट्रेड क्या सही में ट्रेड आगे बढ़ पाएंगे, क्या सही में ट्रेड टारगेट तक जा पाएंगे। देखिए सबसे पहले मैं एक पॉइंट आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। देखिए जब भी कुछ इस तरीके से कोई ट्रेड बने तो आपको एक चीज़ों का ध्यान रखना होगा, जब ब्रेकआउट कंफर्म होंगे तो उसके बाद जो इसका टारगेट निकल के आएगा, टारगेट कहाँ से निकल के आएगा, यहाँ पे जो कफ है इस कफ का साइज यहाँ पे मार्किंग करना है। तो कफ का साइज मार्किंग करना है तो इसको क्या बनेगा, यहाँ पे एक टारगेट बनेगा। तो वो टारगेट जो बनना है वो टारगेट प्रीवियस जो स्विंग हाई है तो वो स्विंग हाई के नीचे बनना चाहिए। स्विंग हाई के नीचे अगर बने तो एक हायर पॉसिबिलिटी है कि उस टारगेट को वो अचीव कर सकते हैं। देखिए इसका कोई 100% गारंटी नहीं, गारंटी तो नहीं होता, मगर मैं इतने सालों तक काम करके बाद, मतलब इतने सालों तक काम करने के बाद मुझे इस तरीके से पैटर्न्स के ऊपर मैं जब भी ट्रेड लिया तभी मुझे टारगेट अचीव हुआ, क्योंकि एक, एक रेंज बन जाता है, जो रेंज के ऊपर क्या हो, होते हैं आप देखेंगे तो इस तरीके से you pattern बनेंगे और इसको रिकवर भी करेंगे।
तो अभी थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ऐसे नहीं कि जब भी ब्रेकआउट हो गया और एंट्री बन गया तो रॉकेट बनेगा, ऐसे बिल्कुल नहीं। हमेशा मार्केट खुद के ऊपर चलेंगे, तो आपको पेशेंट के साथ बने रहना होगा अगर आपको कंपनी के ऊपर भरोसा है। तो कितना भरोसा है चलो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सोना बी एल डब्ल्यू के ऊपर मैं एक ही बात करूँगा कि जो कंपनीज के जो परफॉर्मेंस है, क्वार्टरली जो रिजल्ट है, उसमें देखिए कोई कमियाँ देखने को नहीं मिलेगा। और इस कंपनी को कोई छोटा-मोटा कंपनी मत समझ लेना। सोना बी एल डब्ल्यू एक ऐसे कंपनी है, SONA COMS एक ऐसे कंपनी है जिसको लगातार प्रोजेक्ट मिलते चले जा रहे हैं। मैं अभी आपको दिखाऊंगा। उसके साथ साथ कंपनी का नेट प्रॉफिट भी देखिए लगातार बढ़ता हुआ देखने बढ़ता हुआ देखने को मिले, तो कोई भी कमियां यहाँ पे नहीं देखने को मिले। और उसके साथ साथ बैलेंस शीट में देखिए तो कंपनी का रिजर्व जो बोरिंग्स है वो कम होता देखने को मिले प्रीवियस डेटा से, और रिजर्व बढ़ता हुआ देखने को मिले। कंपनी के खुद के बिजनेस के ऊपर देखिए अच्छा खासा पैसा भी लगा रहा है, ऐसे नहीं कि पैसा नहीं लगा रहा है। उसके साथ साथ कंपनी को अच्छा खासा ट्रेड भी मिला। करीबन जो ट्रेड रिसीव हुआ करीबन six hundred seventy six, seventy six crore के आसपास। तो एक अच्छा खासा कंपनी को प्रोजेक्ट मिलते जा रहा है। उसी बेसिस में एज ए इन्वेस्टर प्रोमोटर से लेकर F I D S public हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट देखने को मिला। तो इतने सारे पॉइंट्स अगर बेस्ड है तो कंपनी तो आगे बढ़ेंगे ही। तो बाकी आप समझदार हैं, समझदारी से काम लीजिए, क्योंकि मेरे वीडियो हमेशा एजुकेशन पर्पस में होते हैं। कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, मेरा खुद का ट्रेड मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको काम करना है तो आपके ओपिनियन के हिसाब से जरूर करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है पॉलीकैब इंडिया। देखिए पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड जो कंपनी है, इस कंपनी के बारे में एक बात मैं जरूर कहना चाहूँगा कि पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड जो है, इस कंपनी के ऊपर एक पॉजिटिव पॉइंट आपको हमेशा याद रखना होगा कि कंपनी इसके ऊपर एक नेगेटिव न्यूज़ सामने लेके आया और शेयर के ऊपर बिग करेक्शन देखने को मिला। मैं एक बार आपको दिखाई देता हूँ। देखिए नेगेटिव न्यूज़ आया और इसके बाद इतना बड़ा क्रैश देखने को मिला, और क्रैश भी कोई छोटा मोटा नहीं हुआ। अगर मैं इस क्रैश के सिचुएशन से अगर मैं डाउन साइड तक देखूँ तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 25 से 30% के आसपास क्रैश हो गया, वो भी 3 से 4 दिनों के अंदर अंदर। और मैंने आपको ये भी बताया कि जब, जब इस तरीके से करेक्शन होता है तो कभी ना कभी वो रिवर्सल करेगा। और फाइनली देखिए यहाँ पे एक स्ट्रांगली सपोर्ट था, उस सपोर्ट के आसपास आए और उसके बाद पहले ही रिवर्सल होना स्टार्ट हो गया। अभी दो तरीके से सिनेरियो बन सकते हैं। यहाँ पे जो 200 डेज ईएमए है, इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तभी एक लंबा जर्नी फिर से आपको देखने को मिलेगा। तो दो तरीके से सिनेरियो का मतलब क्या है, पहले 200 डेज को ब्रेक करेगा, उसके बाद जो इसका जो गैपिंग है, ये जो गैपिंग पीरियड है, इस गैपिंग को वो फिलअप करने के लिए जरूर जाएंगे। तो गैप फिलअप वो जरूर करेंगे, तो आज नहीं तो कल उसको गैप फिलअप करना ही पड़ेगा, क्योंकि इस तरीके से सिचुएशन में हमेशा वो गैप को फिलअप करेंगे। और बड़े से बड़े इन्वेस्टर क्या किया, जब इसको गिराया गया उस जगह पे अच्छा खासा क्वांटिटी के साथ वो बाय किया। आपको क्या लग रहा होगा कि जो यहाँ पे जो वॉल्यूम हुआ है तो ये वॉल्यूम किस लिए हुआ, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन ने बाय किया। यहाँ पे कोई भी रिटेल पब्लिक का उतना ज़्यादा दम नहीं है कि इस गिरावट के माहौल में वो बाय करे। वो हमेशा इस तरीके से सिचुएशन में सिचुएशन में माल बेचकर भागना चाहते हैं और वो जो लोग माल को सेल कर रहे हैं वो ही माल को बाई कौन कर रहा है, बड़े-बड़े इन्वेस्टर। तो कहने का मतलब है कि पॉलीकैब के ऊपर जो लोग सोच रहे थे कि कंपनी खत्म हो जाएगा, जिस तरीके से गिरेगा, जब भी गिरावट स्टार्ट हुआ तब से लेकर मैं वीडियो बनाकर शेयर कर रहा हूँ कि इसमें डरना नहीं है, क्योंकि पॉलीकैब कोई छोटा-मोटा कंपनी नहीं है। पॉलीकैब इंडिया के नंबर 1 कंपनी है और इसका मार्केट कैप सबसे बड़ा है। अगर ध्यान दीजिएगा मार्केट कैप कितना है, 65,000 करोड़। इसका कंपटीटर जितने सारे इसका पेयर कंपनी है, मतलब जिसके साथ इसका कंपटीशन है, वो सारे कंपनी का मार्केट कैप देख लेना, बहुत दूर दूर तक उसका नि-, निशाना भी नहीं दिखेगा। तो सोचिएगा कंपनी में कितना दम है। और मैं इस कंपनी के ऊपर बुलिश हमेशा हूँ और मुझे तो अच्छा खासा डिस्काउंट प्राइस में शेयर मिल गया तो उसका फ़ायदा मैंने उठा लिया। तो आपने उठाया तो मुझे जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसमें दो पॉइंट्स मुझे अच्छा लगा। कंपनी में कभी भी तो प्रॉफिट एंड लॉस में कमियां देखने को नहीं मिलेगा। कंटिन्यूसली कंपनी खुद के प्रॉफिट को लगातार क्या कर रहा है, बढ़ाते चले जा रहे हैं। एक अलग लेवल का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिले। उस बेसिस में कंपनी का जो इन्वेस्टर है उसके बारे में भी चर्चा करूँ तो बैलेंस शीट में आप देखेंगे तो कंपनी का जो रिजर्व है वो लगातार यहाँ पे क्या हुआ, बढ़ता हुआ देखने को मिला और बोरिंग्स भी कंपनी के ऊपर अच्छा खासा मतलब रेंज में देखने को मिले। तो, तो कंपनी के ऊपर एक बात का और भी ध्यान रखना होगा, कंपनी अच्छा खासा देखिए इस बार ट्रेड्स भी कंपनी को मिला, अच्छा खासा ट्रेड भी मिला और खुद के बिजनेस के ऊपर अच्छा खासा निवेश भी किए। ऑनगोइंग प्रोसेसिंग में कंपनी खुद के प्रोसेसिंग में कितना निवेश किया वो आपको समझना पड़ेगा। तो रही बात इस कंपनी के, अ, अपडेट का, उसके बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी का जो चार्ट पैटर्न जिस तरीके से बना, मुझे लग रहा है कि वो और भी अपटेन होने का चांसेस रहेगा, क्योंकि एक लोअर साइड को वो, अ, रेंज बनाकर आगे बढ़ रहा है। तो मैं इस कंपनी के ऊपर अभी बुलिश हूँ, आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है टाटा मोटर्स। देखिए टाटा मोटर्स धीरे धीरे करके फिर से वो हाई रेंज में पहुंचे हैं और वो आगे बढ़ने के लिए कोशिश कर रहे हैं। देखिए एक साल के अंदर अंदर कंपनी आपका फंड डबल कर दिया। ये तो सिर्फ मैंने पहले बोल चुका हूँ, जब सेवेंटी रुपीज़ के आसपास था तब मैंने इस कंपनी के ऊपर एज ए लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग किया और अभी भी मेरा होल्डिंग कंटिन्यू है और वो, वो तो होल्डिंग रहेगा। और उसके बाद बीच में दो, दो बार ट्रेड मिला था एज ए स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से। मेरा एक ट्रेड कंटिन्यू भी अभी भी है। वो ट्रेड कहाँ पे बना मैं आपको दिखाना चाहूँगा, वो ट्रेड आप भी देखकर सीखिएगा कुछ। देखिए यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे लंबा सा एक जर्नी के हिसाब से लंबा सा जर्नी आप देखेंगे, लंबा सा जर्नी मतलब 2015 से लेकर एक शोल्डर बना, उसके बाद एक हेड बना और यहाँ पे छोटा सा एक शोल्डर बना। तो शोल्डर बनने के बाद फाइनली देखिए यहाँ पे क्या हुआ, धीरे धीरे करके वो अप ट्रेंड में जा रहा है और जो टारगेट है इसका वो टारगेट इजी तरीके से वो तो अचीव नहीं कर पाएंगे, तो इसके लिए टाइम लग सकता है क्योंकि टारगेट कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं है। अराउंड 90% के आसपास टारगेट लेकर मैं चल रहा हूँ और जो टारगेट निकल के आ रहा है करीबन वन वन फोर जीरो के आसपास। तो कुछ इस तरीके से रेंज के हिसाब से टारगेट निकल के आ रहा है। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे टारगेट मिलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और मैं सोच ही लिया कि अगर दो साल में भी मुझे टारगेट मिले तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दो साल में करीबन 45% के एवरेजली मुझे रिटर्न मिलने का चांसेस है। तो बाकी कब टारगेट होगा वो तो आपको पता चलेगा। जब मैंने एंट्री लिया था, जब यहाँ पे एंट्री बना था, तब भी मैंने आपको वीडियो बनाकर शेयर किया, अगर आप मेरा पुराना सब्सक्राइबर है तो। तो टाटा मोटर्स के ऊपर आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है ईशान इंटरनेशनल लिमिटेड। तो ईशान इंटरनेशनल लिमिटेड के ऊपर बात करूँ तो कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो है कंपनी का स्प्लिट और बोनस एक साथ देने का। तो कंपनी देखिए टू इज टू वन का मतलब हर एक के बदले दो शेयर देने वाला है, उसके साथ साथ स्प्लिट के मामले में एक के बदले दस शेयर देने वाला है। तो सोचिए जिस लोग, जिस व्यक्ति के पास एक शेयर है उसको कुल मिलाकर ट्वेंटी शेयर मिल जाएगा। आपके पास अगर सौ शेयर है तो उसके अगेंस्ट में आपको, अ, दो सौ शेयर मिल जाएगा। तो सॉरी, आपके अगर पास सौ शेयर है, इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी से तो आपको कितना दो हज़ार शेयर मिल जाएगा। तो इतना बड़ा शेयर मिलेगा तो आपको देखकर खुश होना चाहिए, मगर मैं जरूर कहूँगा खुश मत हो जाइए, कंपनी बहुत छोटा है, सोच समझ कर काम करिएगा। जो लोग सोच रहे हैं कि इतना बड़ा मुझे फ़ायदा मिलने वाला है, ऑब्वियसली फ़ायदा मिल चुका है, शेयर का प्राइस पाँच रुपया हो चुके हैं, तो एक पेनी स्टॉक बन चुकी है कंपनी। तो कितने सारे लोगों को आज के दिन इसका फ़ायदा मिला मुझे जरूर कमेंट्स करना। तो प्लीज़ इस तरीके से कंपनी के ऊपर काम करने से पहले एक बार रिसर्च करना और उसके बाद काम करना। मेरे वीडियो हमेशा एजुकेशन पर्पस में होते हैं। अगर आपको काम करना है तो आपके रिस्क के हिसाब से, आपके रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से, आपके ओपिनियन के हिसाब से काम करना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।